हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel all in one point में। दोस्तों यहाँ पे देखिए एक ज़बरदस्त रिक्रूटमेंट निकल के सामने आई है NPCIL के तरफ से। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं गाइस यहाँ पे NPCIL के तरफ से ज़बरदस्त रिक्रूटमेंट निकल के सामने आई है। देख सकते हैं recruitment of secondary trainee, paramedical, non technical post और टेक्निकल पोस्ट। गाइस यहाँ पे सेकेंडरी कैटेगरी का भी जो यहाँ पे एप्लीकेशन यहाँ पे आया हुआ है, आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे बहुत सारा सीट है, जिसमें देख सकते हैं मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और फार्मासिस्ट। टोटल यहाँ पे अगर हम गाइस बात करते हैं तो टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं 87 सीट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 87 सीट है, ठीक है। और उसमें गाइस बहुत सारा पोस्ट आपका मैकेनिकल का भी है, इलेक्ट्रिकल का भी है। चलिए गाइज इसके बारे में हम डिटेल से नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आपको बताते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइज तो आप, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपका कोई भी अपडेट यहाँ से मिस नहीं हो। चलिए गाइज हम आपको इसके बारे में बताते हैं पूरा डिटेल्स से। गाइज यहाँ पे देख सकते हैं न्यूक्लियर पावर प्लांट के ऑफिशियल साइट से मैंने पीडीएफ को डाउनलोड कर लिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं नरोरा पावर प्लांट का है, जो कि उत्तर उत्तर प्रदेश में इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर हम बात करते हैं इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन आप देख सकते हैं स्टार्ट हो जाएगा आपका तेरह बारह दो हज़ार बाईस को, और लास्ट डेट आपका फॉर्म जो है यहाँ पे छः एक दो हज़ार तेईस तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। चलिए गाइज हम बात करते हैं सीधा कि कितनी सीट यहाँ पे जो है रिक्त है। गाइज उसके सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पे नर्स के लिए, तो नर्स के लिए आप देख सकते हैं टोटल चार सीट है, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पे secondary category S T A one के लिए यहाँ पे देख सकते हैं आप मैकेनिकल का भी सीट है, इलेक्ट्रिकल का भी सीट है और इलेक्ट्रॉनिक्स का भी सीट है, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर हम सीधा बात करते हैं कि मैकेनिकल में कितनी सीट है, तो मैकेनिकल में देख सकते हैं गाइज टोटल उन्नीस सीट है यहाँ पे, ठीक है। जिसमें आप देख सकते हैं एससी में दो सीट है, एसटी में दो सीट है और ओबीसी में चार सीट है और अनरिजर्व में आठ सीट है। तो मैकेनिकल वालों के लिए यहाँ पे ज़बरदस्त जो है यहाँ पे अपडेट है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे गाइज मैकेनिकल वालों के लिए टोटल यहाँ पे उन्नीस सीट है, ठीक है। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद गाइज अगर हम सीधा बात करते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल का, तो इलेक्ट्रिकल में देख सकते हैं गाइज टोटल यहाँ पे आठ वैकेंसी है आपकी, ठीक है। जिसमें आपका देख सकते हैं एसटी का, एससी का एक है, एसटी का एक है, उसके बाद ओबीसी का दो है और ईडब्ल्यूएस का भी दो है और अनरिजर्व का भी दो है। टोटल आपके पास यहाँ पे आठ वैकेंसी यहाँ पे जो है रहने वाली है, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स का, तो इलेक्ट्रॉनिक्स में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइज कि इलेक्ट्रॉनिक्स का टोटल वन वैकेंसी है, ठीक है।
इलेक्ट्रॉनिक्स का टोटल आप देख सकते हैं यहाँ पे वन वैकेंसी है, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर हम बात करते हैं यहाँ पे फार्मासिस्ट बी के लिए, यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं साइंटिफिक असिस्टेंट के टेक्नीशियन ग्रेड के लिए दिया है। साइंटिफिक असिस्टेंट बी के लिए जिसमें आपका ट्रेनिंग नहीं होता था उसके लिए गाइज यहाँ पे कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है, ठीक है। आपका सेकेंडरी कैटेगरी सिर्फ वन के लिए जारी किया गया जिसमें आपका दो साल का ट्रेनिंग होगा और उसके बाद आपको परमानेंट यहाँ पे किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर हम बात करते हैं फार्मासिस्ट बी के लिए तो इसमें देख सकते हैं एक वैकेंसी है। ऑपरेशन थिएटरिस्ट असिस्टेंट के लिए टेक्नीशियन बी के लिए है। अब गाइड अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इलेक्ट इलेक्ट्रीशियन के लिए, इलेक्ट्रीशियन के लिए देख सकते हैं टोटल आठ वैकेंसी है, जिसमें एससी के लिए एक है, ओबीसी के लिए दो है और टोटल अनरिजर्व के लिए चार है, ठीक है। फीटर के लिए आप देख सकते हैं टोटल एक है और इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए देख सकते हैं टोटल आठ वैकेंसी है। गाइज वैकेंसी की संख्या बहुत कम है, लेकिन गाइज यहाँ पे जो है वैकेंसी निकल के सामने आई है, ये आप लोग के लिए बहुत अपॉर्चुनिटी की बात है। असिस्टेंट ग्रेड एचआर के लिए देख सकते हैं टोटल आठ वैकेंसी है। असिस्टेंट ग्रेड वन के लिए आप देख सकते हैं तीन वैकेंसी है, ठीक है। Assistant grade C and M के लिए यहाँ पर देख सकते हैं guys assistant grade C M N के लिए सात वैकेंसी है। असिस्टेंट ग्रेड स्टेनो के लिए देख सकते हैं पाँच वैकेंसी है। टोटल अगर हम बात करते हैं तो एटी सेवन वैकेंसी है, लेकिन गाइज फिर भी यहाँ पे वैकेंसी दिया गया है आप लोग के लिए बहुत अपॉर्चुनिटी की बात है। चलिए गाइज इसमें हम बात करते हैं, आप पदों की संख्या के बारे में बात कर लिए हैं। अब बात करते हैं गाइज कि इसमें जो है आपका फिजिकल के देखिए पोस्ट का आप इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले देखिए नर्स एक के लिए आपके पास जो है यहाँ पे नर्स एक के लिए आप देख सकते हैं सी एस पी के नियम के अनुसार जो है वेतन संरचना लेवल सेवन का दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पे ये तो मतलब स्टेपन के बारे में अगर हम बात करते हैं गाइज यहाँ पे स्टेपन भी बताया गया है सोलह हज़ार प्रति माह फर्स्ट ईयर का मिलेगा और अगले माह के लिए अठारह हज़ार मिलेगा। दो ईयर का अगर आपने ट्रेनिंग कर पूरा कर लेते हैं उसके बाद आपको चौ पैंतीस हज़ार चार सौ के रूप में परमानेंट कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर हम बात करते हैं सीधा यहाँ पे ITI वालों के लिए, तो ITI वालों के लिए भी यहाँ पे पेमेंट दिखाया गया बारह हज़ार पाँच सौ है, ठीक है। उसके बाद आपको एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे मिल जाएगा, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे दिखाया गया है, आप देख सकते हैं गाइज एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कुछ पद पे कुछ अर्हता श्रेणी भी यहाँ पे दिया गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद गाइज अगर हम बात करते हैं यहाँ पे आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपके पास जो है नर्स के लिए बारहवीं में नर्सिंग एवं मिडवाइफ में डिप्लोमा होना चाहिए थ्री वर्षीय, ठीक है। प्लस इसके साथ तीन वर्ष का आपका अनुभव भी होना चाहिए नर्स के लिए, देख लिए। उसके बाद गाइज यहाँ पे साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे गाइज उन्होंने बताया है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा यांत्रिकी, विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक्स में साठ परसेंट न्यूनतम अंकों के साथ होना चाहिए, आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। और गाइज अगर आपने यहाँ पे दो वर्ष का भी आपने अथी किया है, डिप्लोमा किया हुआ है, तो भी आपको यहाँ पे जो है मान्यता मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कम से कम एसएससी में जो है आपका मतलब कि टेंथ में और इंटर में आपका कम से कम एक विषय अंग्रेजी के रूप में होना चाहिए। इसमें गाइज कोई भी एक्सपीरियंस का नीड नहीं है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे कोई भी आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस का नीड नहीं है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद फार्मासिस्ट बी का देख लीजिए गाइज, टेंथ प्लस टू होना चाहिए। उसके बाद गाइज टेक्नीशियन ग्रेड की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो इसमें टेंथ होना चाहिए आपके पास, फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ, कम से कम उसमें दो का अगर कम है तो वो भी ध्यान में रख लीजिए आप। असिस्टेंट ग्रेड के आप देख सकते हैं। उसके बाद गाइज अगर हम बात करते हैं सीधा यहाँ पे आपका असिस्टेंट ग्रेड के लिए आप देख सकते हैं, ये सब हो गया। उसके बाद गाइज आपका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, आपका वेट हाइट सब यहाँ पे देखा जाएगा। उसमें देखिए गाइज अब हम सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करते हैं तो सेकेंडरी कैटेगरी में एक लिखित परीक्षा होगा, ठीक है, जो कि सीबीटी कंडक्ट किया जाएगा। अब यहाँ पे गेट देख लीजिए गाइज, यहाँ पे सीबीटी होगा या ओएमआर होगा और उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा और फाइनल आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। ये तो हो गया आपका टेक्नीशियन बी ग्रेड के लिए। अब अगर हम बात करते हैं गाइज तो आपका ये साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए यहाँ पे देख सकते हैं गाइज आपका लिखित परीक्षा होगा, उसके बाद जो है यहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा, उसमें जैसे ही आप उत्तीर्ण हो जाते हैं तब आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे जो है ले लिया जाएगा, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं आपका इसका एग्जाम सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में हम बात कर लिए। एग्जाम देख सकते हैं आप, पीटी आपका ये तो उसके लिए है, ठीक है, नॉन टेक वालों के लिए। आप सीधा हम यहाँ पर टेक्निकल के बात करते हैं, ठीक है। गाइज इसका मैं अलग से वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसका टोटल वीडियो मैं यहाँ पर आपको अलग से प्रोवाइड कर दूंगा, बहुत जल्द ही आपको इसका अपडेट मिल जाएगा। तो गाइज अभी तक आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।